क्या कहता है सवाल में? कहता है विद्धा फॉलविंग प्रॉसेस गीवन वर्किंग नोट ओपनिंग स्टॉक वर्किंग प्रॉग्रेस हजार यूनिट है और उसकी कीमत कितनी हजार ही है डिग्री अफ कंप्लीशन इस ओपनिंग स्टॉक में मटीरियल तो 100% लग गया लेवर लगा हमारा कितना? 50 और ओवर हेड लगा हमारा? मतलब कहने का मतलब है भाई साब के अब हम मटीरियल ओपनिंग स्टॉक जो आया है वो पका पका आया है नहीं है कच्छा पका है वो अगर आप कह रहे हो कि ओपनिंग स्टॉक में लेवर पचास ही लगा है तो कहां से तयार हुआ होगा हो इसका मतलब अब हम उसके अंदर और तयारी करेंगे तो लेवर में कितनी तयारी कर देंगे और पचास और ओवर हेड में कितनी तयारी? 60% लेकिन 50 और 60 किसका इस input unit का अभी समझ में आ जाएगा कहता है introduce हमने नया माल लगाया है जो कि कितने का था ये जिसकी कीमत कितना था ये और ये कीमत ऐसे बना होगा जिसमें wages है ये और overhead हमारा ये तो material का है ये दे रखा introduce ये that is material जिसमें से labor ये लगा और overhead लगा है यानि 1000 unit और मैंने उसमें लगाए तो total 11,000 होगा है 1000 नहीं 10,000 है ठीक है ना और उसके खर्चे ये हैं कहता है scrap जो हो गया 1500 तो सर ये scrap का मतलब क्या होगा normal होगा और normal होगा दोनों होगा कहता है degree of completion material completion material ये इसके बारे में बता रहा है scrap में 100%, 80%, 60% तो सर ये किसका percentage माने normal ये abnormal normal का तो percentage ये नहीं होता है उसे 0 मानना होता है तो ये किसका होगा abnormal का ये समझना होगा आपको जो question देगा न तो उसको पढ़़के एक बार आपको समझ में आना चाहिए इसके बाद कहता है closing stock का degree completion दे रखा है 100, 60 और 50 normal loss कितना होगा सर 10% के हिसाब से होगा और scrap value कितना है 2 रुपे per unit बनाना क्या है process account process account तो वही 2 column की चोई दर उदर बन गया लेकिन पहले हमें ये तो पता करें कि इसको use कैसे करेंगा तो सबसे पहले हमने unit निकालेंगे फिर rate निकालेंगे फिर total cost निकालेंगे तो पीछे unit में देखा जाए तो opening stock में जो लगा है input में मैं यहीं पर सीधा कर रहा हूँ और ये सारी बाते इधर थोड़ा सा घिच पीच है लेकिन उसको ध्यान ना देखे आप इस पर focus करिए input में लगा सबसे पहले opening stock opening stock सर कितने एक हज़ार और हमने introduce किया अब देखो यहाँ पर ना मैंने बोला production unit है ये तो यहाँ कितने रुपय का लगा उससे मतलब थोड़ी में हम सिर्फ unit unit के उपर गाम करेंगे वहाँ पर लिखा था 37,000 और कुछ 18,000, 88,000 कुछ कुछ लिखा था तो भईया वो तो हमारा दूसरी पार्ट है हम सिर्फ यहाँ unit की बात करेंगे यानि सर हम total unit लगा चुके हैं जिसमें question में क्या कहता है कि हमारा closing stock है भाई साब पूछ तो सर अगर आपका closing stock है तो लिख देते हैं अच्छा यहाँ नहीं लिखना इधर लिखना है closing stock कितने closing stock सवाल ने का है देख देख सवाल कहता है हमारा closing stock कितना है सवाल ने कहा कि हमारा जो है वो normal total scrap 1500 है लेकिन हम 1500 को detail में लिखना चाहेंगे 1500 है तो 10% बोलता है normal loss है तो normal loss कितना है 1100 abnormal loss कितना है 400 हाँ 1100 ही है पहले यह बताओ यहां तक कुछ-कुछ समझ में आ रहे हैं opening stock कितना था हमारा इस question को ना एक बार में करने में थोड़ा हो सकता है बच्चों को लेंदी लगे लेकिन एक बार मैं ज्यादा नहीं करा हूं आग इसी question को homebook देने वाला हूं ताकि आपका एक smoothly क्योंकि जब कई बार column बन जाता है न तो हमें दिमाग में एक fit करना पड़ता है इस column को यहां बच ड्रो पहले तो format दिमाग में इसका यह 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 एक बार आप practice करोगे तो definitely है अभी आपको बस समझना है सिस समझ समझ में आ रहा है अब अगर देखा जाए तो complete कितना होगा सर complete निकाल के बताते हैं अभी आप सर complete हमने आपने बोला 1000 था और 10,000 लगाए मतलब सर 11,000 लगा दिये न और आप कह रहे हो 1500 रुपे का नुकसान हो गया तो 1500 यूनिट का तो कितने बचे 10,500 यू बचे न दस पांस नहीं 95 आपका मतलब 95 और आप बोलो एक closing stock भी बना लिया तो इसका मतलब आपका 3500 यूनिट तयार है लेकिन तयार में दो बाते होंगी ओपनिंग भी होगा और complete भी होगा तो ओपनिंग अगर 1000 है तो complete कितना होगा तो यानि मैं complete लिखूँ तो total हो गया ठीक है अब completion पे आएंगे opening stock 100% पहले ही लगा चुका था तो यूनिट क्या आएगा कुछ लगाना ही नहीं इसमें opening पहले material लगा चुके तो आप कुछ लगाना ही नहीं है कहता है labor में भाया हमने लगाए है 50% तो 50% भाया labor और लगेगा और 40% लगाए है तो 60 ये लगेगा तो sir 50% ये लगेगा labor that is आपका किसका 50% इसका input वाले का opening का that is 500 और ये लगेगा हमारा 60% वो किसका sir ये input वाले का that is 600 पहला देखे जो हमारा introduce तो इधर जाएगा नहीं complete हमेशा complete का मतलब तयार कर दिया तो complete में लगाया आपने क्या material भी लगाया labor भी लगाया overhead material बताओ कितना percent लगाया होगा यानि labor कितना लगाया होगा यानि overhead कितना लगाया होगा बताओ 100 ये सब 100% होता है sir क्योंकि complete का मतलब ही है कि तयार हो गया हमार अब बात करते है abnormal abnormal का भी percentage नहीं देगा तो आप मान लेना 100% है तोहां चले गए हम abnormal का percentage दे रखा ये देखो स्क्रैप की degree है ये मतलब material 180 और 60 तो ये अभी हुआ ने abnormal loss तो यही percentage रहेगा material का रहेगा 100 100 का मतलब that is 100% यानि 400 उसके बाद क्या था 80% मतलब 480% 8.32 और वह किताब में भी सवाल है निकाल नो पताओ नहीं है अभी डून्ट देंगा आपकी किताब में रूखाओ 60 अब नॉर्मल का होता नहीं तो इसका सबसे आसान ये रहा अब क्लोजिंग का दे रखा है तो ठीक नहीं तो 100 मान लो देख लेते हैं दे रखा है क्लोजिंग का क्लोजिंग का कितना है हंडिड़ साथ पचास तो क्लोजिंग का क्या रहेगा परसेंटेज हंडिड़ साथ पचास तो हंडिड़ मतलब हजार का हंडिड़ पूरे हजार साथ मतलब छेसो पानसो अब हम ये देखेंगे के material में total material आपको बता दिया कि 20 लाक रुपए का material लगा है तो आपको एक unit का cost निकालना पड़ेगा तो अगर 20 लाक रुपए का material लगा है तो कितने unit बनाएं डिवाइड दरके निकाल लेगा है जो कि अगला statement है हमारा तो अब यहाँ पर तो अगर देखा जाए तो कितने कितने लगे वह लिख लेते हैं सर्ट टोटल यह लगा हमारा 75 और आप देखोगे इसको material में कितना लगा 75 और 85 कितने होगे बताओ हाँ 75 400 प्लस कहा तो यह तो अब चल रहा है भाई अभी लगा है लगा पिस पुराना थोड़ी है सिर्फ opening stock के अंदर हम difference ले लेते हैं percentage का क्योंकि पुराना लग चुका है अब और लगाना है closing में तो अभी लगाया है ना तो वो same percentage रहेगा 8000 इसके बाद यह कितने वो तो आप बताओगे मैं तो आपके मैं आपके उपर विश्वास कर रहा हूं बस आठ हजार भाई सभी देख लेना मैंने कुछ नहीं किया इनको totaling किया यह क्या है यह working note है ठीक है यहां तक समझ मैं अब मैंने क्या बोला था तीन चीज़े बनाएंगे working note सर एक यह बन चुका done अब एक बनाएंगे cost, cost बहला बहुत आसान है cost का मतलब क्या है एक simple सा हम क्या बना रहे है cost per unit statement है न यह तो इतना आसान है कि पूछो मत सर यहां पे ले लेंगे हम unit कितने लगे यहां पे ले लेंगे cost रुपीज में यहां पे per unit यानि इसको इससे डिवाइड करके निकाल सकते है यहां particular यह आ गया statement of cost per unit statement of cost per unit sir 88,449 बच्चे ने गलत बता दिया अंकित कह रहा है question mark किस बात पर question mark normal loss का क्या क्यों नहीं होता normal loss तो ग्राहां की देता है ना normal loss तो ग्राहां की देता है तो हम क्यों उसकी costing करें वो तो total में जुट जाता है abnormal loss हमें bear करना पड़ता है separate दिखाना पड़ता इसलिए normal loss जो भी होगा ना उसको dash छोड़ना है उसके लिए कुछ नहीं करना बच्चे कह रहें normal loss में आपने blank छोड़ा तो मैंने आपको देखो पहले बताया था ना कि normal loss का percentage completion 0 मानना है तो अगर आप 0 मानोगे तो सब 0-0-0 रहता है यह मान के चलते हैं कि यह customer beer करेगा हमारे पले का कोई चीज नहीं है तो normal loss की costing क्यों निकाल देगे ठीक है हाँ normal loss का amount दूसरी बात normal loss का amount आपको पहले ही सवाल में दे देता है कि इस crap को इस rate में बेचेंगे जिसका costing से मतलब नहीं है वो एक tentative rate होता है वो चीज़े है चलिए सर अब हम निकालेंगे सबसे पहले material का सर material का निकालोगे मतलब material कितना रुपेल खर्चा किया यह भी दो बताओ material सर material में आपने जो खर्चा किया न वो खर्चा किया पर्चेस किया आपने material और पर्चेस पता है कितना किया यह रहा 37000 और सर बेच भी दिया normal loss scrap भी बेच दिया और normal loss scrap क्या बेचा normal abnormal दोनों ही बेचा होगा यानि आपने 1100 का scrap और 2 रुपे के हिसाब से 200 का बेच दिया होगा तो देखा जाए इसका जो खर्चा आया होगा माइनस कर दो करना माइनस 35 इसका मतलब material का आपके pocket से जो खर्चा बना ना वो 35-600 का ही बना कैसे सर 35-600 भाई 37-800 था ये खरीदा और 37-800 में 2200 का तो कूड़े का वाड़े में बेची दिया material कहां लिखा है अपने 2200 सवाल कहता है दो रुपे पर यूनिट स्क्रेप को बीच किया हो तो 2200 का तक वाड़ में बीच दिया तो आपके pocket से कितने जगे नेट में 35 देखिए बेखिए 35-600 किसी को doubt इसमें हाँ 2200 कुछ बच्चे पूछें के बार बार मैं लिख देता हूँ हमने 1100 यूनिट बेचे दो रुपे के भाव से सर अब दो रुपे कैसे आया लिख भाव एक बार question देखो ठीक है हम आगे बढ़ रहे हैं जरूर और एक बार पिछला production unit भी मन में calculate करो फटा फट से मन में एक बार calculate करो दो मिनिट मैं दे रहा हूँ revision के लिए मन में calculate मारो ये कैसे बनाया हमने statement ये ऐसे गया ये ऐसे गया इसके बाद मैं अगला भी बता दूँ मन में calculation मारो कि ये ऐसे था यहां से यहां आया यहां से यहां है मन के अंदर कर दो कर दो ये लिए कर दो कर दो कर दो झाल झाल दिया opening WIP जो add होगा वो दूसरे वाले method में होगा that is हमारा होगा weighted average में हम अभी जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं हम FIFO method से एक बार question वाले slide दिखा दो yellow एक बच्चा पूछा सर abnormal loss क्या है कह रहे हैं कि एक abnormal loss कैसे आई ये बता दो तो सबसे पहले देखो scrap तो आपका 1500 unit था हम यहाँ पे abnormal वाले को तो अलग ही निकाल रहे हैं देखो किसको आप आपकी costing जो मानोगे ना तो आप देखो यहाँ पे question में कहता था कि आपका जो normal loss है ना normal loss 10 परतीशत है तो सर 10 परतीशत किसका total input का जैसे यहाँ पे आपने निकाल के दिखाया था normal loss किसका निकाला था total input का तो total input का आगया तो सर यह 1100 रुपय आए total input का अब normal loss को बेचने के लिए बोला है 2 रुपय के साब से बेचो तो मैं पूरा ही कर देता हूं नहीं तो बाद में बच्चे देखेंगे तो फिर परिसान होंगे नोट करने में आपका पूरा ही लिख देता हूं नॉर्मल लॉस कैसे 11,000 का 10% इस 1100 एक्वल टू 1100 और इंटू में 2 रुपए पर यूनिट ठीक है येलो मैंने यहाँ पूरा डिटेल ही कर दिया फिर confusion लग रही है मुझे यहाँ भी इस bracket को बंद कर देते हैं ठीक है फिर इसका जो answer आया वो यहाँ आ गया ठीक है अब थोड़ी समझदारी बढ़ जाएगी चलो इसको लेके चलते नेशे तो यह आया यह अब सर यह तो हो गया material का rate अब हमें labor का भी तो निकालना होगा आप labor के बारे में अरे यहीं है आप labor के बारे में बोल रहा है 17800 और overhead तो सर आपने total costing निकाल ली जी सर, total costing निकाल लिया कई बार ना examiner में स्रिफ बोलेगा statement equivalent बना दो 6 number में तो बस वही पीछे आला ही बनाना आगे नहीं बनाना अब आपका जो material unit है ना जो आपका यह लगा है ना तो कितने unit material यूज किये हैं आपने तो आप पीछे देखोगे तो आपने 89 unit यूज किये material कितने और आपने इसका कितना यूज किया है 89, 20 और सर labor 17840 है अच्छा एक जीरो लगाना भुल गए यहां तक clear है तो अब आप मुझे बताईए कि भाई आप per unit cost क्या होगा तो हम इसको क्या करेंगे यह तो simple पता है ना आपको इसका 4 इसका 8 2 और इसका 8 1 point में भी आ सकता है तो उसमें कोई tension वाली बात में ठीक है सर 75 कैसे आया introduce complete है 75 निकाला था ना टोटल हमारा 85 सो बन रहा था जिसमें से 1000 पुराना था आप देखिए ना मैंने बताया था ना क्या बताया था सर आपने कि भाईया सुरू में लगाए 10,000 एक हजार फिर लगाए 10,000 टोटल बने 11,000 फिर से इसमें माइनस पंदरा सो जो नुकसान बचे पिच्चे आनवे सो क्लोजिंग स्टॉक एक हजार टोटल बना कितना पिच्चे आती सो टोटल हम नेक्स प्रोशेस में ले जाएंगे जिसमें से 1000 पुराना है तो नया जो बना वो पिच्चे आता सर अब इसके साथ-साथ हमें न एक हॉर बनाना पड़ेगा कि टोटल कॉस्त कितना लग रहा है ठीक है न इसके साथ एक हॉर बनाना पड़ेगा क्या के टोटल कॉस्ट अरे क्या लग रहा है कि यहीं बना लेते हैं जिसको हम टोटल कॉस्ट बोल ले या कॉस्ट अपोर्समेंट बोल ले आपकी इच्छा यहां लिख लेंगे पर्टिकुलर कॉस्ट एलिमेंट यूनिट पर यूनिट रेट टोटल कॉस्ट यह कोई ऐसा पर्टिकुलर फॉर्मेंट नहीं है यह जनल क्यलकुलेशन को एक सजा के करने का तरीका है आप जैसे मर्जी करिए वो चलेगा सर यह बनेगा टोटल कॉस्ट या फिर कॉस्ट अपोर्समेंट भी लिख सकते हैं अपोर्समेंट सबसे पहले पर्टिकुलर पर्टिकुलर के बाद क्या आएगा सर पर्टिकुलर के बाद आएगा हमारा एलिमेंट एलिमेंट का मतलब पता ही क्या होता है कितना मटीरियल है लेबर है क्योंकि एक प्रोड़क्ट बन रहा तीन एलिमेंट लग रहे है थीक है न एलिमेंट मेंने लिख दिया या फिर आप यहां पर और कुछ भी वर्ट लिख सकते हो कि कुछ भी और इस से मिलता जुलता नाम एलिमेंट से आप यहां पर लिख सकते है उसमें कोई दिक्कत नहीं है फ güç ए न चलिए इसके बाद क्या आएगा सर? element के बाद आएगा हमारा unit कितने लगे उस element में फिर आएगा per unit cost कितना था जो कि ये rate निकाला फिर total आजाएगा हमारा starting होता है यहाँ opening से opening में क्या क्या लगा था? सर opening में element लग सकता है material सर लग सकता है labor सर लग सकता है overhead material देखो कितना लगा था opening में आप ध्यान से देखो opening में material अब हमें ऐसे चलना पड़ेगा यह लेके चलना होगा तो material तो 0 लगा है material कितना लगा? 0 unit क्योंकि पहले ही तैयार होके आये था labor कितने unit लगे? सर labor लगे 500 और 600 तो सर यह लगे 500 और यह लगे 600 इसका rate है 2 रुपए, इसका 1 रुपए, इसका 1000 और यह 600 मतलब opening stock लगे हमारा पहले का तो लगा ही लगा था 10,000 रुपए और नया मतलब उसको तैयार करने में 1600 अगर मेरे से कोई पूछे कि opening stock बताईए कितने का लग गया टोटल इसके अंदर, पूरा कितना खर्चा आ गया है इस 1000 में तो भहिया यह तो 10 और यह 11,600 समझ में आई बात आपको अब हमने complete भी किया, complete का लग निकलेगा complete में क्या लगा material labor overhead तो सर material कितना लगा, देखो complete की बात कर रहे है, यह रहा complete 75, 75, 75, 75 क्योंकि complete है भाई सब, 75, 75, 75, 75 तो यह भी इसका चार रुपए, दो रुपए, एक रुपए तो पिछात्तर सो इंटू चार दो एक तो बावन ठीक है, और क्या है भाई साब एलिमेंट में और क्या है सर एलिमेंट में सर एलिमेंट में ओपनिंग भी हो गया, complete भी हो गया, abnormal का भी हो गया, normal का निकालेंगे क्या, नहीं, यह तो zero है और closing, यानि abnormal और closing का और निकालना होगा सर तो सर चलिए, abnormal क्या क्या लगा, material, labor, over है सर material कितना लगा चलिए, material लगा भाई साब 400, 320, 240 400, 320 और यह 4 रुपए, 2 रुपए और 1 रुपए 1600, 640, टोटल, बताओ, इसके बाद closing इसके बाद closing सर, closing में भी क्या क्या लगा होगा इसको और उपर ले जाए चलो, उपर वाला तो अभी देखना नहीं है मैं सिर्फ करवा देता हूँ, notes में तो मिली जाए रहा material कितना लगा closing में अब देखें, closing में कितना 1600, 500, देख रहे होगे कितने काम काई यह 1000 14 आपने बताया 5000 अब प्रोसेस अकाउंट बनाएंगे यह सब वरकिंग नोट कर रहे थे, अब हम करेंगे क्या प्रोसेस अकाउंट इसको मिठा देता हूँ, अरे मिठ जाओ प्रोसेस अकाउंट कितने बनाने हैं, एक, तो सरकाम तो असान हो गया, अरे, लेकिन अब बस आपको यह देखना है, कि इस जो हमने निकाला है, उसको यूज कैसे करें, तर प्रोसेस अकाउंट ठीक है, अब प्रोसेस अकाउंट क्या क्या है तर यह थोड़ा नीचे करेंगे को सवाल दिखना जरूरी है ठीक है, सबसे पहले सर, ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक कौन सा है, जो पहले आया ओपनिंग स्टॉक, तो यह था एक हजार यूनिट और उसका था दस हजार सर, यह ओपनिंग स्टॉक नहीं लगेगा, भई यह तो पुराना माल है, जब कंप्लीट हुआ उसमें लगा हुओ ओपनिंग स्टॉक का, तो वह वहां चोड़ेंगे अभी देखते जाईएगा, इसके बाद माटीरियल कितना लगाया, सर माटीरियल लगाया 3700, सर लेबर कितना लगाया, 17840, सर ओवर हेड कितना लगाया, 8840, और आपने इंपुट भी डाला था ना, मैं यहां इंपुट लिख देता हूँ, कैसे लिखते हूँ, इंपुट जो यह है ना, माटीरियल, यही है इंपुट, और यह था हमारा दस हजा, बाई साइड में अब नॉर्मल लॉस था, कितना था, बिका कितने का, बाई एबनॉर्मल लॉस था, कितने, लेकिन अब यह कितने का बिका, यह यह हां से लेगे, कितने का बेचा होगा, यह कितने का हमारा बेचा नहीं मतलब कि कितना कॉस्टिंग गया हुआ 2480 इसमें रेट निकाली नहीं रहा हमें रेट इसके अंदर हमें टूटल कॉस्ट ही नहीं दे रहा हुआ तो वहां निकालना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसके अंदर ना ऐसा पिछला जो प्रोसेस था नहीं सब एकदम तयार माल का हो रहा था यहां पर कच्चा पक्का के विए से यह नुक्स जा गया है अब वाई क्लोजिंग स्टॉक लिख लें सर क्लोजिंग स्टॉक कितना था हजार हजार का कॉस्टिंग सत्तावन सो यहां से लिया अब next process में गया इसको समझिएगा जो next process में जाएगा तर वो जाएगा हमारा 85,000 85,000 में से opening भी जाएगा और कुछ new वाला जो हमने बनाया है ठीक है? opening stock में जो समान लगा है वो 10,000 तो पहले ही लगा चुके हैं और 1600 रुपे और लगा चुके हैं एक तो ये बनाने में total खर्चा जो हम next process में भेज रहे हैं तो total costing भेजेंगे ना तो opening का total costing आ रहा था हमारा 26,000 और complete करने का भी हमारा कुछ unit निकल के आ रहा था that is हमारा 75,000 यानि 52,000 आप समझिएगा हमने total जो next process में भेजाना या finished goods के एलू, FG के एलू कितने हैं हमारे 85 अब 85 का total costing कैसे निकलेगा एक तो आपने 75,000 का तो पहले ही निकाला हुआ है बावन सो तो सर ये होगा हमारा कैसे ये बावन 500 और सर opening stock भी तो था तभी तो 85 बना तो opening stock को बनाने में total खर्चा क्या आया एक तो 1600 इस बार लगा दिये आपने और पिछली बार तो total खर्चा जो निकल के आया है वो कितना आया प्लस 26 तो इसका मतलब इसको आप total करेंगे तो क्या हैगा बताईए अरे पच्पन अब इसकी मजेदार एक बात बताऊ इसके अंदर आपने जब सब कुछ विद लॉजिकल किया है तो अब यहाँ कोई balancing figure निकले गाई है टोटल कर दो इसका इसका total कर दिये तर यह भी यह आएगा आप चेक कर लिए अगर यह नहीं आ रहा तो फिर गड़बर कर दिया आपने कहीं न कहीं element कहीं न कहीं गड़बर कर दिया गलत आ रहा है कितना यहाँ से छेस यहाँ से छेस यहाँ से छेस होगा ठीक है ठीक है यह मैंने 2600 गलत लिख दिया यहाँ ग्यारा छेस हो कि यहाँ पर यहाँ पर यह मत जोड़ यहाँ आएगा 11 अब कितना रहा है बताओ अब कि यहाँ बावन पान सो ग्यारा छेस हो ग्यारा बावन त्रेसाट चौंसाट एक सो हाँ तो वह हो जाएगा आप देखो मैच कर लो तो मैंने बताई दिया यह से आंसर भी चेक हो जाएगा आपका आप सब चीजे डाल रहे हो सब कुछ अभी देखो नहीं मैच हुआ तो इसका मतलब कहीं गड़ बड़ी तो गड़ दिया 26 वह मैंने मिटा दिया अक्षत मैंने हटा दिया वह वह गलती से मेरे से लिखा गया था क्लियर